दोस्तों जैसे कि आप सभी जानते हो कि जैसे ही आपको बैट साइब के उपर मैसेज आता है और आप इस मैसेज को देख लेते हो, सीन कर लेते हो तो उसी समय अब जो सेंडर होता है उसके पास दो blue tick के निशान चले जाते हैं और उसे पता चल जाता है कि आपने message देख लिया है दोस्तों अगर आप इस blue tick के निशान को avoid करना चाहते हो तो आप ये video देखते रहे हैं नमस्कार दोस्तों मैं संजे कुमार आप देख रहे हैं टेकनिकल मंडोत्रा जी चलिए सीखते हैं blue tick को avoid करने के लिए सबसे पहले आपको जाना होगा whatsapp के उपर उसके बाद आपको corner पे 3 dots दिखेंगे उसके उपर आपको एक वार क्लिक करना है और last में आपको option दिखेगा settings settings के उपर आपको एक वार क्लिक करना है जैसे आप क्लिक करोगे आपको first option मिलेगा account आपको उसके उपर एक वार फिर से क्लिक कर देना है उसके बाद आपको फिर से एक option मिलेगा जिसके उपर लिखा होगा privacy किसी उसके ओपर फिर से अपनेे एक बर क्लिक करना है उसके बाद जहां पर देखोगे आपके एक लास्ट ओप्षन मिलेगा rate rips stage आपको ईसके ओपर एक बर क्लिक करके से disable कर देना है जैसे आप इससे disable कर दोगे उसके बाद अगर आप किसी का मेसेज सीन करते हो तो नहां मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना बोले क्योंकि मैं इसे साल की 20 तारीक से आपके लिए ऐसी ही टेक्निकल वीडियोस लेकर आता रहूंगा तब तक के लिए इतना ही जैहिन जै भारत